जय श्री कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके YouTube channel Hare Krishna Vastu tips में, जहाँ पे मैं आपके लिए कुछ ऐसे अचूक से उपाय लेके आती हूँ जिसको करने से आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कैसी भी समस्या उससे आपको निजात मिल सके। आज का उपाय खास तौर से उन लड़का लड़की के लिए जिनके विवाह में अड़चने, बाधाएँ, रुकावटें बहुत ज़्यादा आ रही है। तो इस बारी जो उपाय है वो माँ अपने बच्चों के लिए अवश्य करे। अगर बच्चे स्वयं करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, अगर बच्चे नहीं करें तो माँ ज़रूर इस उपाय को करें। बच्चे का नाम लिख के भगवान श्री हरि के चरणों में अर्पण करना है और आप देखिए फिर भगवान शिव और भगवान श्री हरि विष्णु आपके बच्चे के विवाह की जो भी अड़चने, बाधाएँ, रुकावटें उसे स्वयं दूर करेंगे और उनका विवाह शीघ्र होगा। तो आपने ये उपाय आमलकी एकादशी या रंगभरी एकादशी के दिन करना है, जो फागुन मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी होती है। तो इस दिन आपने क्या करना है, सुबह उठ जाइए, आपके नित्य क्रम जो भी है आप उसे कर लीजिए। अब आपको जिस सामानों की ज़रूरत है मैं आपको बता देती हूँ। और हाँ, ये भी बता दूँ कि अगर आप ये उपाय अपने घर में करना चाहते तो घर में भी कर सकते हैं, अगर आप किसी मंदिर में जाके करना चाहते तो वहाँ पे भी कर ले। और मंदिर में आप भगवान शिव का मंदिर और जहाँ पे भगवान श्री लक्ष्मी नारायण की प्रतिमा विग्रह भी जरूर होने चाहिए, इसलिए कि ये एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु, माता लक्ष्मी की पूजा आराधना के साथ में भगवान शिव और पार्वती की पूजा करना भी बहुत ज्यादा अधिक महत्व रखता है, क्योंकि इस दिन भगवान शिव माता पार्वती के साथ में पहली बार काशी गए थे और काशी जब गए तो भगवान शिव का माता पार्वती का रंगों से गुलाल के साथ अभिनंदन किया गया, इसीलिए इसे रंगभरी एकादशी भी कहा जाता है। तो इसलिए आज के दिन आपने कुछ ऐसे अचूक से उपाय जरूर करने हैं जिससे आपके बच्चे के विवाह की जो भी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें वो सारी दूर हो सके। और एकादशी का व्रत या एकादशी के दिन इच्छा पूर्ति के लिए भी, कामना को पूर्ण करने के लिए भी उपाय किए जाते हैं जिससे कि आपकी कोई इच्छा है वो भी पूरी हो सके। तो इससे अच्छा शुभ दिन तो कोई दूसरा हो ही नहीं सकता और इस दिन काफी ज्यादा स्वार्थ सिद्ध योग भी बन रहे हैं। तो आपने करना क्या है, घर में करें या तो फिर आप किसी मंदिर में चले जाएं। तो आप सर्वप्रथम क्या करेंगे कि अगर आप मंदिर में जा रहे हैं तो इस दिन मैंने जैसे पहले आपको बताया भगवान शिव और माता पार्वती की जरूर पूजा आराधना करें। तो आप क्या करें, अगर बच्चे स्वयं करें तो बहुत अच्छी बात है, एक लोटा जल लें, उसमें पीला चंदन मिला लें और उस जल से ही भगवान शिव का अभिषेक करें और संभव हो सके तो पीले चंदन से भगवान शिव पे लेप लगाएं। इससे भी आपके जो भी विवाह संबंधी अड़चने वो अवश्य भगवान शिव दूर करेंगे। और साथ में माता पार्वती को सिंदूर जरूर चढ़ाएं, श्रृंगार का सामान जरूर चढ़ाएं। और आप इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती गुलाल अबीर चढ़ाना बिल्कुल ना भूलें। अब आता है उपाय के लिए जो आपने खास उपाय करना है वो भगवान श्री हरि विष्णु की जिस भी प्रकार आप पूजा आराधना करते हैं कर लीजिए। अब आपने क्या क्या सामान लेना है उसे नोट कर लीजिए। आपको चाहिए एक पान का पत्ता, कटा पिटा ना हो, साफ सुथरा पान का पत्ता लेंगे, एक हल्दी की गांठ लेंगे, एक सुपारी लेंगे, एक लौंग का जोड़ा लेंगे, फूल वाला होना चाहिए, दो इलायची लेंगे। ये सारा सामान आप एक पान के पत्ते के ऊपर रख देंगे। अब आपको चाहिए थोड़ा सा गुड़ और चने की दाल, जैसे कि भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पण किया ही जाता है, उन्हें अधिक प्रिय है, तो ये चीज़ें आपने लेनी है। आपने पान के पत्ते के ऊपर सारा सामान रख के भगवान श्री हरि विष्णु को और माता लक्ष्मी को ये सब अर्पण कर देना है। उसके बाद जो खास उपाय है जो आपने शुभ विवाह के लिए बच्चे के लिए करना है या बच्चे स्वयं कर रहे हैं, आपको चाहिए एक भोजपत्र। भोजपत्र आपको किसी भी पूजा की दुकान पे बहुत आसान तरीके से मिल जाएगा। आप भोजपत्र ले लीजिए। भोजपत्र के ऊपर आपने करना क्या, पीला चंदन ले लीजिए या सिंदूर भी ले सकते हैं, उसमें गंगा जल मिला के उसका पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बन जाए तो उसकी सहायता से आप इस भोजपत्र के ऊपर शुभ विवाह लिख दें। अगर आप पीले चंदन या नहीं तो आप हल्दी से भी लिख सकते हैं, हल्दी का भी पेस्ट बना लीजिए और उससे आप लिख सकते हैं। शुभ विवाह लिख दीजिए। उसके बाद अपने बच्चे का नाम, या आप स्वयं कर रहे हैं अपने विवाह की अड़चनों को दूर करने के लिए, या आपको कोई जीवन साथी पसंद है तो आप उसका भी नाम लिख सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपका विवाह उसी से हो तो उसका भी नाम लिख सकते हैं। अगर नहीं तो अगर आपकी विवाह की अड़चने बाधें हैं तो आप अपना स्वयं का नाम लिखें, या आप अगर माँ बच्चों के लिए कर रही है तो बच्चे का नाम वहाँ पे लिख दे, शुभ विवाह लिखें और फिर बच्चे का नाम लिख के इस भोजपत्र पे लाल धागा कलावा लेके सात बारी बच्चे का नाम लेके अपनी मनोकामना बोलते जो भी विवाह की अड़चने बाधाएं हैं उसको दूर करते हुए प्रार्थना करते हुए धागा लपेट दे। सात बारी धागा लपेटने के बाद ये भोजपत्र आपको भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में अर्पण कर देना है। अगर आप ये मंदिर में करें तो मंदिर में सारी चीजें आप चढ़ा के हाथ जोड़ के जोत प्रज्वलित करके मंदिर में भगवान से प्रार्थना करते हुए अपने घर आ जाइए। घर में करें तो आप ये भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में अर्पण कर दीजिए। और अगले दिन आपने क्या करना है, ये जो सारी सामग्री आपने बाकी चढ़ाई थी किसी भी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दीजिए, जल प्रवाहित। और आपने जो भोजपत्र पे नाम लिखा है उसे आप भगवान की प्रतिमा विग्रह जिस पे भी आपने अर्पण किया उनकी फोटो के पीछे ही रख दीजिए। जब बच्चे का विवाह हो जाए तब आप इसे किसी भी पेड़ के नीचे रख दीजिए या जल में प्रवाह कर सकते हैं। अगर आप मंदिर में कर रहे हैं तो फिर आपको किसी भी बात के लिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं, आप सारी चीज़ें मंदिर में जाके अर्पण कराइए। और भगवान को इस दिन रंग चढ़ाना ना भूले, रंग बिरंगे फूल भी अर्पण करना ना भूले, इसलिए कि इस दिन रंग भरी एकादशी है, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, तो इस दिन भगवान को रंग बिरंगे फूल, गुलाल, अबीर जरूर अर्पण करें। तो ये छोटा सा उपाय आप करके देखिए, आपके बच्चे की विवाह की जो भी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें वो अवश्य दूर होंगी। भगवान श्री हरि विष्णु के साथ में भगवान शिव और माता पार्वती आपके बच्चे की हर विघ्न बाधाओं को दूर करेंगे, विवाह की जो भी आ रही हैं, और अच्छे घर में उसका विवाह संपन्न होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन बटन को जरूर दबाना, जिससे कि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। जय श्री कृष्णा।